Hello dosto, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Boost technical skill में। और आज हम जानेंगे कि Generation of computer के बारे में। तो आइए बिना लेट किए स्टार्ट करते हैं आज की video. Generation of computer यानी कि computer की पीढ़ियाँ। आइए वन बाई वन देखते हैं। First generation of computer बोल रहा है the first generation of computer were during 1942 1956, यानी कि जो हमारा First generation of computer का जो पीरियड था, जो समय था, वो हमारा 1940 से 1956 के बीच का था। बोल रहा है कि they were based on vacuum tube, और जो हमारे First generation of computer थे वो किसके आधार पर बेस्ड थे, यानी कि उनमें यूज़ किया गया था हमारा वैक्यूम ट्यूब। और वैक्यूम ट्यूब का आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि इस तरह से एक बल्ब की आकार का जो था, यही हमारा क्या था, वैक्यूम ट्यूब था। और First generation of computer में हमारा वैक्यूम ट्यूब्स का ही यूज़ किया गया था। आइए इसके कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं, यानी कि हमारे जो First generation of computer में computer थे उसमें हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट जो computer थे वो थे हमारे ENIAC, EDVAC, UNIVAC, I B M seven zero one, I B M six five zero, ये सब हमारे First generation of computer के computer थे। इनमें जो लैंग्वेज यूज़ की गई थी वो थी मशीन लैंग्वेज, यानी कि जो First generation of computer में जो लैंग्वेज यूज़ की गई थी वो थी हमारी मशीन लैंग्वेज। computer लैंग्वेज के ऊपर मैं बाद में वीडियो बनाऊंगा जिसमें हम लोग पूरे फुल डिटेल में देखेंगे computer लैंग्वेज के बारे में कि मशीन लैंग्वेज क्या होती है, असेंबली लैंग्वेज क्या होती है, हाई लेवल लैंग्वेज क्या होती है, इन सब के बारे में पूरी डिटेल में हम लोग आगे देखेंगे। फ़िलहाल इतना हम लोग समझते हैं कि जो हमारे First generation of computer थे उसमें जो लैंग्वेज यूज़ की गई थी उनमें मशीन लैंग्वेज हमारी यूज़ की गई थी। आइए इस First generation of computer के कुछ फीचर्स देख लेते हैं। पहला है फीचर हमारा वैक्यूम ट्यूब टेक्नोलॉजी, यानी कि जो हमारे फर्स्ट जनरेशन के computer थे उसमें वैक्यूम ट्यूब टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया था। ये मशीन लैंग्वेज को सपोर्ट करते थे। वेरी कॉस्टली, ये बहुत महंगे हुआ करते थे। साथ ही साथ इनका जो साइज़ था वो बहुत ही बड़ा होता था, यानी कि ये पोर्टेबल नहीं थे, इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाया नहीं जा सकता था, ये बहुत महंगे होते थे। उसके बाद से generate a lot of heat, यानी कि जो फर्स्ट जनरेशन के computer थे वो बहुत जल्दी और बहुत ज़्यादा गर्म हो जाया करते थे। आइए आगे देखते हैं। बोल रहा है आगे, लार्ज साइज, इन computer का साइज़ क्या था, बहुत बड़े होते थे, यानी कि इनका साइज बहुत बड़ा होता था। नीड ऑफ एसी, अभी आपको बताया गया कि ये computer क्या हो जाते थे, बहुत जल्दी गर्म हो जाते थे, हीट हो जाते थे, तो इन computer को ठंडा रखने के लिए इनको एसी की ज़रूरत पड़ती थी। ये नॉन पोर्टेबल होते थे, यानी कि एक जगह पर ही रहते थे, इनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाया नहीं जा सकता था। नेक्स्ट है कि consume a lot of electricity, और इनको चलाने के लिए बहुत ज़्यादा मात्रा में इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ती थी। तो ये था हमारा फर्स्ट जनरेशन के computer. आइए आगे देख लेते हैं Second generation के computer के बारे में। बोल रहा है the second generation of computer were use during 1956 to 1963, यानी कि जो हमारे Second generation के computer थे उनका जो समय काल था वो 1956 से उन्नीस के बीच में था। आगे बोल रहा है the second generation of computer are use transistors, और Second generation में क्या किया गया था कि वैक्यूम ट्यूब को हटा करके इसमें अब क्या किया गया था, ट्रांजिस्टर का यूज़ किया गया था। और ट्रांजिस्टर इस तरह का दिखाई देता है, आप देख सकते हैं। ट्रांजिस्टर हमारा इस तरह का होता है और आप देख सकते हैं ट्रांजिस्टर्स को। इन्हीं का यूज़ हमारे किया गया था Second generation के computer में। आगे बोल रहा है the size of computer was decrease by replacing vacuum tubes with transistors, यानी कि जो Second generation के हमारे computer थे उनमें क्या किया था, रिप्लेसिंग वैक्यूम ट्यूब्स, यानी कि वैक्यूम ट्यूब्स को रिप्लेस करके, यानी कि हटा करके इसमें क्या किया गया था, ट्रांजिस्टर्स का यूज़ किया गया था, जिसकी वजह से Second generation के computer का साइज़ थोड़ा सा डिक्रीज हो गया था, यानी कि छोटा हो गया था। फिर भी इतना छोटा नहीं हुआ था, लेकिन First generation के computer के मुकाबले ये थोड़ा सा इसका साइज़ डिक्रीज हो गया था, यानी कि छोटे हो चुके थे थोड़े। आगे इसकी लैंग्वेज देख लेते हैं, सॉरी एग्जांपल पहले देख लेते हैं। यानी कि Second generation के जो computer थे उसमें आई बी एम सेवेंटी नाइन्टी फोर था, आई बी एम चौदह सौ था, एक्सेट्रा, ऐसे computer के एग्जाम्पल हैं हमारे Second generation के computer के। लैंग्वेज, इसमें machine language and assembly language use की गई थी Second generation के computer में। इसके कुछ फीचर्स देख लेते हैं हम लोग। इसमें यूज ट्रांजिस्टर्स, यानी कि Second generation के computer में ट्रांजिस्टर का यूज़ किया गया था। Smaller size, smaller size as compare to first generation, यानी कि ये First generation के computer की तुलना में क्या थे, थोड़े छोटे हुआ करते थे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारा generate less as heat as compare to first generation, यानी कि First generation के computer की तुलना में ये थोड़ा कम हीट प्रोड्यूस करते थे, यानी कि जनरेट करते थे, थोड़ा सा कम करते थे First जनरेशन की तुलना में। बोल रहा है कि कम consume less electricity as compare to first generation computer, और ये जो First generation के computer की तुलना में जो Second generation के जो computer होते थे वो थोड़ा कम इलेक्ट्रिसिटी यानी कि लेस इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते थे, यानी कि First generation के computer की तुलना में Second generation के जो computer थे वो थोड़ी कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते थे। आगे है faster than first generation computer, यानी कि जो Second generation के computer थे वो First generation की तुलना में क्या थे, थोड़े से फास्ट हुआ करते थे। स्टिल वेरी कॉस्टली, ये अभी भी सस्ते नहीं थे, ये अभी भी महंगे थे। Need of AC, second generation के computer को भी क्या थी, एसी की ज़रूरत पड़ती थी ठंडा करने के लिए। Support machine language and assembly language, जो हमारे Second generation के computer थे उनमें जो मस-, उनमें सपोर्ट होता था क्या, मशीन लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज। आइए आगे देख लेते हैं Third generation के बारे में। बोल रहा है Third generation of computer, बोल रहा है the third generation of computer were during 1964 to 1971, यानी कि जो हमारा Third generation of computer का जो पीरियड था, जो समय काल था, वो 1964 से 1971 के बीच में था। आगे बोल रहा है the third generation of computers use to integrated circuit, जिन्हें हम लोग आईसी के भी नाम से जानते हैं। ये है हमारा आईसी, यानी कि जो Third generation के computer थे उनमें क्या किया गया था, इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज़ किया गया था, यानी कि आईसी का यूज़ किया गया था। जिसमें बोल रहा है the computer became smaller in size, faster and less expensive compare to first generation and second generation computers. बोल रहा है कि ये जो computer थे ये साइज में छोटे थे, यानी फास्टर थे, less expensive compare to first generation and second generation, यानी कि जो हमारे Third generation के जो computer थे वो First generation और Second generation के computer की तुलना में थोड़े से छोटे हुआ करते थे, उनसे फास्ट हुआ करते थे और थोड़े कम एक्सपेंसिव यानी कि थोड़े कम महंगे हुआ करते थे Third generation के computer हमारे। आइए आगे देख लेते हैं, एग्जाम्पल में हम लोग देख लेते हैं Third generation के computer. आई बी एम तीन सौ सत्तर, एक सौ अड़सठ हमारा computer था, आई बी एम तीन सौ साठ सीरीज़, टी डी सी तीन सौ सोलह, ये सारे के सारे computer हमारे क्या हैं, Third generation computer के एग्जाम्पल हैं। इनमें जो लैंग्वेज की गई थी, हाई लेवल लैंग्वेज इसमें यूज़ की गई थी, जैसे फोर्ट्रान और कोबोल, ये हमारी क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज है। और ये सारी की सारी जो मशीन, जो computer लैंग्वेज है उसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया है कि इस पर हम लोग पूरे फुल डिटेल में हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे, वो हम लोग आगे वीडियो में देखेंगे कि लो लेवल लैंग्वेज क्या होती है, हाई लेवल लैंग्वेज क्या होती है, मशीन लेवल लैंग्वेज क्या होती है, ये सारी की सारी हम लोग लैंग्वेज के, computer लैंग्वेज के बारे में डिटेल में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फिलहाल इतना समझ लेते हैं। जो हमारे Third generation के computer थे उनमें हाई लेवल लैंग्वेज यूज़ की गई थी, जिनमें फोर्ट्रान और कोबोल। इसमें फोर्ट्रान का फुल फॉर्म होता है फार्मूला ट्रांसलेटर, और कोबोल का फुल फॉर्म होता है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। ये लैंग्वेज हमारी यूज़ की गई थी हमारे थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर में। आइए इसके फीचर्स देख लेते हैं। इसमें आईसी यूज्ड, इनमें आईसी का इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज़ किया गया था। स्मॉलर साइज, इनका साइज छोटा था। जनरेटेड लेस ही हीट, यानी कि ये थोड़े कम मात्रा में क्या करते थे, हीट, जनरेटेड लेस हीट, यानी कि बहुत कम मात्रा में हीट हुआ करते थे। ये फास्टर थे, यानी कि तेज़ चलने वाले कंप्यूटर हो गए थे। ये कॉस्टली थे। एसी रिक्वायर्ड, यानी कि थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर में भी एसी की ज़रूरत पड़ती थी। सपोर्टेड हाई लेवल लैंग्वेज, लेकिन यहाँ पर जो थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर थे ये अब हाई लेवल लैंग्वेज को सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिए थे। कंज्यूम लेज़र इलेक्ट्रिसिटी, ये अब थोड़ी कम मात्रा की इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते थे। आइए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर। बोल रहा है कि the fourth generation of computers were use during 1971 to 1990, यानी कि जो हमारे फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर थे उनका जो समय काल था वो 1971 से लेकर के 1990 तक था। बोल रहा है कि the fourth generation the fourth generation of computers started with the invention of microprocessor, यानी कि जो हमारा फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर थे वो जब स्टार्ट हुए, यानी कि इन्वेंशन हुआ, यानी कि फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर में इन्वेंशन हुआ किसका, माइक्रो प्रोसेसर का। ये रहा हमारा माइक्रो प्रोसेसर यानी कि सीपीयू, यानी कि इसका आविष्कार हुआ हमारे फोर्थ जनरेशन के फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर में ही, जिसमें बोल रहा है the micro processor content thousand of ICs, यानी कि जो हमारा माइक्रो प्रोसेसर था उसमें थाउजेंड ऑफ आईसीज क्या होते थे, क्या थे, शामिल थे, यानी कि कंटेंट थे। बोल रहा है कि computers of fourth generation use V L S I, यानी कि very large scale integrated circuit, यानी कि जो हमारा फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर थे वो यूज़ होते थे, यानी कि उसमें यूज़ किया गया था वी एल एस आई का, यानी कि वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड का यूज़ किया गया था हमारे फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर में, जिसमें हमारे कुछ एग्जाम्पल्स हैं DEC ten, star thousand, P D P eleven, Cray one जो हमारा एक सुपर कंप्यूटर था, कैरे एक्स ये भी हमारा क्या था, सुपर कंप्यूटर था। ये सारे के सारे एग्जाम्पल हमारे क्या हैं, फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर के एग्जाम्पल्स हैं। आगे बोल रहा है इसमें जो लैंग्वेज थी, बोल रहा है all the high level language like C and C plus plus, यानी कि फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर में हाई लेवल लैंग्वेज का यूज़ किया गया था, जैसे सी और सी प्लस प्लस जैसी लैंग्वेज का इसमें यूज़ किया गया था। फीचर की बात करते हैं तो V L S I technology इसमें यूज़ की गई थी।
ये वेरी चीप यानी कि बहुत सस्ते हो गए थे हमारे computer फोर्थ जनरेशन में। यूज़ ऑफ पीसीज यानी कि फोर्थ जनरेशन में हमारे क्या होने लगे थे, पर्सनल computer यूज़ होने लगे थे। Very small size, fourth generation के computer में हमारे क्या थे, कंप्यूटरों का साइज क्या हो गया था, बहुत छोटा हो गया था। नो एसी नीडेड यानी कि फोर्थ जनरेशन के computer को एसी की कोई ज़रूरत नहीं होती थी। Computer बिकेम ईजिली अवेलेबल, और अब हमारे मार्केट में क्या हो गए थे फोर्थ जनरेशन में कि आसानी से सारे के सारे computer क्या हो गए थे, हमको अवेलेबल हो गए थे। यानी आइए आगे देखते हैं। बोल रहा है Fifth Generation of computer, बोल रहा है the period of fifth generation is 1990 till date, यानी कि 1990 से लेकर के अभी तक का जो समय है हमारा Fifth जनरेशन का ही समय चल रहा है। बोल रहा है in the fifth generation the V L S I technology became U L S I यानी कि ultra large scale integration technology, यानी कि फिफ्थ क्या किया गया था कि यू एल एस आई का यूज़ किया गया था, यानी कि ultra large scale integration technology का यूज़ किया गया था हमारे Fifth जनरेशन के computer में। आइए आगे देखते हैं। आगे बोल रहा है the generation is based on parallel processing hardware and A I यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यानी कि जो हमारे Fifth जनरेशन के computer थे वो बेस्ड थे, यानी कि पैरेलल प्रोसेसिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बेस्ड थे। आगे बोल रहा है हमारा, इसमें हम लोग लैंग्वेज देख लेते हैं कौन-कौन सी लैंग्वेज इसमें यूज़ की गई थी। बोल रहा है all high level language like C, C plus plus, Java and dot net E T C are use in this generation, यानी कि Fifth जनरेशन के जो computer थे उनमें हाई लेवल लैंग्वेज का यूज़ किया गया था, जैसे कि C, C plus plus, Java और डॉट नेट जैसी हाई लेवल लैंग्वेज का यूज़ किया गया था हमारे Fifth जनरेशन के computer में। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे इसके फीचर देखते हैं। बोल रहा है U L S I technology इसमें यूज़ की गई थी। Development of true artificial intelligence का इसमें यूज़ किया गया था। पैरेलल प्रोसेसिंग का यूज़ इसमें किया गया था। हमारे जो लेटेस्ट हमारे जो डेस्कटॉप, लैपटॉप, नोटबुक, अल्ट्राबुक जो आ रही हैं मार्केट में, ये सारे के सारे हमारे एग्जाम्पल किसके हैं, तो Fifth जनरेशन के computer के एग्जाम्पल्स हैं। और Fifth जनरेशन के computer में यूज़ किया जा रहा है हमारा एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो हमारे रोबोट्स हैं, जो हमारा गूगल असिस्टेंट है, और, और भी बहुत सारी जगहों पर एआई का यूज़ किया जा रहा है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, ताकि आने वाले समय में मैं जब भी कोई भी वीडियो आप तक अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।